जय हिंद साथियों, आज जो है हम लोग इस वीडियो में क्यूज सीरीज का ये लेक्चर फोर है। हम लोग जो है इसके पहले तीन लेक्चर कर लिए थे और ये जो है हमारा लास्ट लेक्चर है जिसमें जितना भी क्वेश्चन बचा हुआ है टोटल इसमें कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो आप लोग जरूर देखिए, जो है काफ़ी जो है मस्त मस्त क्वेश्चन करवाया गया और आप लोग जरूर जो है ध्यान से पढ़िए। और बाकी जो क्यूज में भाग लिए हैं उसके लिए तो लाभदायक है ही, साथ ही साथ जो नहीं भी भाग लिए हैं तो वो भी आप क्या कर सकते हैं वो भी देखिएगा, तो बहुत कुछ जो है सीखने को ही मिलेगा। क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, तो बाकी जो है आपको काम आएगा। चलिए, वैन का पूर्ण रूप क्या है? तो वाइड एरिया नेटवर्क। वैन का जो है वी एन, वैन का जो है आ, फुल फॉर्म क्या होगा? तो वाइड एरिया नेटवर्क। कौन सा खनिज काला सीसा या प्लम्बगो, प्लम्बगो के नाम से जाना जाता है? कौन सा खनिज काला सीसा या प्लम्बगो के नाम से जाना जाता है? तो ग्रेफाइट। कौन सा खनिज काला सीसा या प्लम्बगो के नाम से जाना जाता है? तो ग्रेफाइट। विश्व में सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर। विश्व में सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर। टीवी रिमोट, टीवी रिमोट में नियंत्रण इकाई है तो क्या है? रेडियो तरंगे, रेडियो तरंगे। आगे, भारतीय संसद में किस भाषा का प्रयोग होता है? तो हिंदी और अंग्रेजी, हिंदी और अंग्रेजी का उपयोग होता है। भारत में सबसे प्रमुख सूफी पूजागृह क्या है? तो अजमेर है। भारत में सबसे, सबसे जो है प्रमुख सूफी, सूफी पूजागृह कौन है? तो अजमेर है। हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो सोडियम। क्या है? तो सोडियम। अगला क्वेश्चन में आइए, आर्यों का भारत में प्रथम अस्थायी आवास कौन सा था? तो पंजाब। आर्यों का भारत में प्रथम अस्थायी आवास कौन सा था? तो पंजाब। किस एक युग को, किस एक युग को चैकोलिथिक युग भी कहा जाता है? तो ताम्रपाषाण युग को जो है चैकोलिथिक युग भी कहा जाता है। शनि ग्रह के रिंग्स के खोजकर्ता जो है कौन थे? तो गैलीलियो थे। कौन थे? गैलीलियो थे, जिन्होंने किसका आविष्कार किया था? शायद जो है दूरबीन का भी आविष्कार यही किए थे। आगे, भारत के सबसे लंबा समुद्री तट जो है मरीना बीच चेन्नई में है। समुद्री तट जो है सबसे लंबा समुद्री तट मरीना बीच जो चेन्नई में है।
सबसे लंबी सीमा वाला देश कौन है? तो कनाडा है। सबसे लंबी सीमा वाला देश कौन है? तो कनाडा है। सबसे छोटी सीमा वाला देश कौन है? तो क्या है? तो जिब्राल्टर, जिब्राल्टर, ठीक है। आगे विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है कहाँ पर है? तो तिरुवनंतपुरम में। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है? तो तिरुवनंतपुरम में। आगे देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अंग समाजवादी व्यवस्था, समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की, स्थापित करने की प्रेरणा देता है? तो नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक तत्व जो है भारतीय संविधान का जो है कौन सा अंग समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की, समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की प्रेरणा जो है कौन सा अंग देता है? संविधान का कौन सा अंग? तो नीति निर्देशक तत्व। कौन से संशोधन द्वारा लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष कर दिया गया था? तो बयालीसवें संविधान सभा, संविधान संशोधन में जो है, संविधान संशोधन में जो है क्या कर दिया गया? तो लोकसभा का कार्यकाल जो है छह वर्ष कर दिया गया। आगे देखिए, अगला कहता है संविधान का कौन सा अनुच्छेद धन विधेयक से संबंधित है? तो अनुच्छेद जो है 110, अनुच्छेद 110 जो है, 110 जो है आपका क्या है? तो धन विधेयक से संबंधित है। अगला क्वेश्चन में आइए। आगे कहता है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब चलाया गया? तो 1973 ईस्वी में। प्रोजेक्ट टाइगर यानी कि बाघ परियोजना, ठीक है, बाघ परियोजना जो है 1973 में। भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट कब लाया गया? तो उन्नीस सौ बानवे में। हाथी परियोजना जो है कब लाया गया? तो हाथी जो है परियोजना सन उन्नीस सौ बानवे में। आगे, नवाबों का शहर कहा जाता है किसको? लखनऊ को। नवाबों का शहर किसे कहा जाता है? तो लखनऊ को। उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदाता होते हैं लोकसभा तथा राज्यसभा के सभी सदस्य होते हैं, ठीक है। बताइए कि उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदाता कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति जब चुनाते हैं तो मतदाता कौन होते हैं? तो <clears throat> Lok Sabha तथा राज्यसभा के सभी सदस्य होते हैं और उन्हीं के द्वारा जो है चुना जाता है किसको? तो उपराष्ट्रपति को। विश्व का सर्वोच्च सर्वोच्च धनराशि वाला पुरस्कार कौन सा है? तो नोबेल पुरस्कार है। सर्वोच्च धनराशि वाला पुरस्कार कौन सा है? तो नोबेल पुरस्कार है। नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं? तो नोबेल पुरस्कार जो है छह क्षेत्रों में दिए जाते हैं। चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। अगला क्वेश्चन में आइए।
आगे देखिए कहता है कि प्रथम चालक रहित भारतीय विमान क्या है? तो लक्ष्य है। प्रथम चालक रहित भारतीय विमान कौन है? तो लक्ष्य है। आगे कहता है फेरल का नियम संबंधित है तो पवनों की दिशा से, पवनों की दिशा से। विटामिन ए जो है संचित रहता है यकृत में। विटामिन ए जो है संचित रहता है किसमें? तो यकृत में। गोबी रेगिस्तान स्थित है मंगोलिया में। गोबी रेगिस्तान कहाँ स्थित है? तो मंगोलिया में। राष्ट्रीय गृह बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में। राष्ट्रीय गृह बैंक का मुख्यालय जो है कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में। आगे, किदाम्बी श्रीकांत किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से। बताइए, किदाम्बी श्रीकांत किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से। विक्टोरिया झील किस महाद्वीप में स्थित है? तो अफ्रीका, अफ्रीका में। कहाँ स्थित है? तो अफ्रीका महाद्वीप में। आगे, यूरोप की सबसे लंबी नदी क्या है? तो बोलगा। क्या है? तो बोलगा है। आगे, भीमबेटका, भीमबेटका गुफा किस राज्य में है? भीमबेटका गुफा किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में। किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? तो अज्ञात है, उसका लिपि जो है सही से पता नहीं चलता है ने। आगे देखिए, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत थी क्या? तो व्यापार। सिंधु सभ्यता का जो अर्थव्यवस्था का ताकत था वो क्या? व्यापार था। आगे, हाथी घास किसे कहा जाता है? तो नेपियर घास को, नेपियर घास को हाथी घास कहा जाता है। भारत की सबसे बड़ी लाइब्रेरी कहाँ पर है? तो कोलकाता में। बड़ी लाइब्रेरी कहाँ है? तो कोलकाता में। आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में <clears throat> रचे गए? तो पाली भाषा में। बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष हुई? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था, तो मगध। ठीक है, युद्ध में पहली बार हाथी का उपयोग जो है कौन सा, कौन सा, कौन सा राज्य किया था? तो मगध राज्य। ठीक है, बिंदुसार का पुत्र कौन था? तो अशोक था। बिंदुसार का पुत्र कौन था? तो अशोक था। आगे, कलिंग युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। अगला क्वेश्चन में आइए। अगला कहता है बताइए कि चरक किस, किसके राज चिकित्सक थे? तो कनिष्क के। किसके? कनिष्क जो है एक राजा हुआ था, उसके ये क्या थे? राज चिकित्सक थे। अगला क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं।
आगे देखिए, कहता है कि सर चार्ल्स बिल बिलसिकन्स ने किस प्रसिद्ध पुस्तक का अनुवाद जो है अंग्रेजी में किया था? तो भगवत गीता का। भगवत गीता का जो अनुवाद किसमें किया था? तो इंग्लिश में। किसने? तो सर चार्ल्स बिलसिकन्स, बिलसिकन्स ने जो है भगवत गीता को अंग्रेजी में अनुवाद किया था। संतृप्त हाइड्रोकार्बनों को क्या कहा जाता है? तो एल्केन कहा जाता है। डीएनए और आरएनए जो है क्या है? न्यूक्लिक अम्ल है। यूरिया अधिकतम मात्रा में पाया जाता है किसमें? तो मूत्र में पाया जाता है। आगे लैक्रिमल ग्रंथियां स्रावित करती है क्या? तो आंसू। आंसू कौन स्रावित, कौन सी ग्रंथियां करता है? तो लैक्रिमल ग्रंथियां जो है आंसू स्रावित करता है। भारत में इत्र का उत्पादन सर्वाधिक किस नगर में होता है? तो उल्हासनगर महाराष्ट्र में। उल्हासनगर महाराष्ट्र में। किसे व्यक्तिगत स्वतंत्रता के बचाव की प्राचीर कहा जाता है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण को जो है किसे व्यक्तिगत स्वतंत्रता के बचाव की प्राचीर कहा जाता है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण को। अगला क्वेश्चन में आइए। अगला क्वेश्चन देखिए, किस सामाजिक बुराई को दूर करने के लिए शारदा एक्ट बनाया गया था? तो बाल विवाह को। बाल विवाह को दूर करने के लिए कौन सा एक्ट बनाया गया? तो कौन सा? तो शारदा एक्ट बनाया गया। लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु ताशकंद में कब हुई थी? तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। उन्नीस सौ कब? तो छियासठ ईस्वी में। निबलिक, निबलिक शब्द का प्रयोग किस खेल से संबंधित है? तो गोल्फ खेल से, गोल्फ खेल से। मध्य प्रदेश में रावण की पूजा कहाँ होती है? तो खानपुर गांव, खानपुर गांव और मंदसौर में। खानपुर गांव मंदसौर में, खानपुर गांव मंदसौर में रावण का पूजा होता है मध्य प्रदेश में। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का प्रधान कौन होता है? तो प्रधानमंत्री। सितारा देवी नृत्य के किस स्वरूप से संबंधित है? कथक। कथक। सितारा देवी कौन से नृत्य से संबंधित है? तो कथक से, ठीक है। धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितना समय दिया जाता है? तो चौदह दिन। धन विधेयक को पारित करने के लिए राज्य सरकार को कितना समय दिया जाता है? तो चौदह दिन दिया जाता है। अगला क्वेश्चन में आइए।
गंगा को उत्तर से दक्षिण ले जाने वाला चोल राजा कौन था? गंगा को उत्तर से दक्षिण की ओर ले जाने वाला जो चोल राजा था वो कौन था? राजेंद्र चोल, राजेंद्र चोल था। आगे, इन इब्न बतूता, इब्न बतूता सिक्के, इब्न बतूता जो सिक्के थे उस शासन काल में भारत आया था। किसके होना चाहिए यहाँ पर, तो कर दिया सिक्के। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में इब्न बतूता किसके होना चाहिए, ठीक है, किसके शासनकाल में भारत आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। मिहिर भोज राजपूतों के किस कुल से संबंधित था? तो प्रतिहार से, प्रतिहार से, ठीक है। मिहिर भोज शासक था जो प्रतिहार से संबंधित था। आगे देखिए, कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा किया था? तो क्या, तो इल्तु इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश ने। भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? तो रजिया सुल्तान। भारत की प्रथम महिला शासक जो है कौन थी? तो रजिया सुल्तान। किसे भारत का तोता कहा जाता है? तो अमीर खुसरो को, अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा जाता है। भारत में चमड़े की प्रतीक जो है मुद्रा किसने प्रारंभ की थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है आ, मुद्रा के रूप में जो है चमड़े का उपयोग किया था। अगला देखिए, मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा है, मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा है जो सांस लेने को नियंत्रित करता है? तो मज्जा। आगे देखिए, तहसील स्तर पर सरकारी निकायों को क्या कहा जाता है? पंचायत समिति, पंचायत समिति। आगे, मशरूम किसके उदाहरण है? फंजाई जगत के कवक के, फंजाई जगत के कवक के। गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया था? 1942 ईस्वी में। राष्ट्रीय आय को प्रायः क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? N N P, net national product, ठीक है, N N P net national product. आगे देखिए, कुफरी जीवन, कुफरी जीवन और कुफरी ज्योति दो प्रसिद्ध प्रजातियां हैं आलू की, आलू की। कुफरी जीवन और कुफरी ज्योति जो है दो प्रजातियां हैं जो है आलू का है। किसका है? आलू का है। आगे देखिए, दांतों के सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? तो इनेमल कहते हैं, इनामेल कहते हैं, ठीक है। आगे, कालिंदी, कालिंदी किस नदी का वैदिक नाम है? यमुना का। यमुना का जो है क्या वैदिक नाम क्या है? तो कालिंदी। गोवा में कौन सा बीच है? तो पेलोल्म। क्या है? पेलोल्म। फीफा विश्व कप का पहला मेजबान देश कौन है? तो उरेगबो, सॉरी उरेगबे, उरेगबे।
आगे, दालचीन मसाला मूलतः कहाँ का है? श्रीलंका का। दालचीन मसाला जो, दालचीन मसाला जो है मूलतः कहाँ का है? तो श्रीलंका का है। आगे, मेजनी का संबंध किस संगठन से था? तो कार्बोनरी से था। भारत में तुगलक वंश के बाद कौन सा वंश शासन में आया है? तो सैयद वंश आया है। खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित किया जाने वाला राजपूत राजा कौन था? तो राणा सांगा। खानवा के युद्ध में बाबर के द्वारा पराजित किया जाने वाला राजपूत राजा कौन था? तो राणा सांगा को जो है पराजित किए थे। खानवा के युद्ध में किसका पराजय हुआ था? तो राणा सांगा का। किसका? राणा सांगा का जो है क्या हुआ था? तो पराजय हुआ था। और किसके द्वारा? तो बाबर के द्वारा। अगला क्वेश्चन में आइए। अगला क्वेश्चन कहता है कि वियतनाम कब स्वतंत्र हुआ? तो 1945 में। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत जो है कब आए? तो 9 जनवरी 1915 ईस्वी को। 9 जनवरी 1915 ईस्वी को। अगला क्वेश्चन में आइए, अगला क्वेश्चन में आइए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। दास कैपिटल के लेखक कौन है? तो कार्ल मार्क्स हैं। काली मृदा का दूसरा नाम रेगुर मृदा। लंदन में पहला गोलमेज सम्मेलन जो है किस वर्ष आयोजित हुआ था? तो 1930 ईस्वी में। कीट एक प्राणी है जिसमें होता है क्या? तीन जोड़ी टांगे, तीन जोड़ी टांगे। चोच किससे ब, आ, हाँ, बनाती बनाती है? तो चोच जो है जबड़े से बनाती है। दांतों की कठोर इनामेल परत जो है क्या होती है? तो कैल्शियम फॉस्फेट, कैल्शियम फॉस्फेट होता है। आगे, नर मच्छर अपना भोजन कहाँ से ग्रहण करते हैं? तो पौधे के रस से, पौधे के रस से। अगला क्वेश्चन में आइए। अगला कहता है कि बताइए पके हुए अंगूर में होता है फ्रक्टोज। क्या होता है? फ्रक्टोज होता है। शिवाजी का राज्य अभिषेक हुआ था सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। नाना साहब के नाम से कौन प्रसिद्ध थे? तो बालाजी बाजीराव। नाना साहब के नाम से कौन प्रसिद्ध थे? तो बालाजी बाजीराव। आगे, Cape of Good Hope, Cape of Good Hope के रास्ते भारत तक समुद्री रास्ते की खोज किसने की? तो वास्को डिगामा ने, वास्को डिगामा ने केप ऑफ गुड होप के रास्ते भारत तक समुद्री रास्ते का जो खोज किया किसने किया था? वास्को डिगामा ने। आगे, अकाल तख्त का निर्माण किया था किसने? तो गुरु हरगोविंद ने, गुरु हरगोविंद ने अकाल तख्त का। किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? तो गुरु अर्जुन देव ने। <clears throat> गुरु अर्जुन देव ने जो है स्वयं को क्या कहा था? स्वयं को क्या कहा था? तो स्वयं को जो है इन्होंने कहा था क्या? तो सच्चा बादशाह। ब्लैक होल त्रासदी कहाँ घटी थी? तो कलकत्ता में। आगे देखिए, बुनियादी शिक्षा का विचार पहले किसने प्रस्तुत किया था? तो महात्मा गांधी ने। किसने प्रस्तुत किया था? तो महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन में आइए। अगला देखिए कहता है, डिप्थीरिया रोग से ग्रस्त अंग क्या है? तो गला। डिप्थीरिया कहाँ होता है? तो गला में होता है। आगे देखिए, एथलीट फुट रोग होता है फंगस से। एथलीट फुट जो होता है फंगस से, जिसको फलेरिया भी शायद कहते हैं। एक व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने की न्यूनतम जो है आयु सीमा कितना है? तो 21 वर्ष है। कौन सी कौन सी नदी जो है दक्षिण भारत के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल तिरुतटनी से होकर बहती है? तो नंदी नदी नंदी नदी। अगला, ग्यारह दिनों तक चलने वाला प्रसिद्ध धनु या धनु यात्रा विश्व का सबसे बड़ा खुला रंगमंच माना जाता है और जो कि किस राज्य में है? तो ओडिशा में है। ग्यारह दिनों तक चलने वाला प्रसिद्ध धनोज, धनु यात्रा विश्व का सबसे बड़ा खुला रंगमंच माना जाता है, जो किस राज्य में है? तो ओडिशा में है। अगला क्वेश्चन में आइए। अगला देखिए क्या कहता है, किसे जो है द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता है? द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जो है किसे जाना जाता है? तो लोघी लो लोधी गार्डन्स को, लोधी गार्डन्स को। कर्नाटक के किस जिले में ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभ्यारण्य है? तो को कोडागू में। कहाँ है? तो कोडागू में। कर्नाटक के किस जिले में ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभ्यारण्य है? कोडागू में। हरा प्रोटोजोआ कहलाता है कौन? तो युगलिना। हरा प्रोटोजोआ किसे कहा जाता है? तो युगलिना को। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है क्या? तो डेमोग्राफी। डेमोग्राफी। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक किन्हें माना जाता है? तो जोसेफ लिस्टर को। आगे मछलियों में श्वसन होती है गिल्स के द्वारा। आगे सत्य फल उत्पन्न होता है अंडाशय के द्वारा। सत्य फल जो है आगे, ठीक है, सत्य फल जो है किससे प्राप्त होता है? तो बनता है तो आ, किसके द्वारा? तो किसके द्वारा बुआ बताइए। तो ये सत्य फल जो प्राप्त होता है किसके द्वारा? अंडाशय के द्वारा। लेकिन यही कहता है असत्य फल किसके द्वारा? तो पुष्पासन के द्वारा। असत्य फल किसके द्वारा? पुष्पासन के द्वारा। उदाहरण में आता है सबसे जो फेमस है क्या? तो सबसे फेमस है आपका सेब। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन में आइए।
भारत के स्थलाकृतिक मानचित्र कौन सा संगठन बनाता है? तो भारतीय सर्वेक्षण। भारत का मानक समय ग्रीनविच माध्यम समय से 5.1 बाई टू घंटा आगे, यानी कि साढ़े पाँच घंटा आगे, पाँच घंटा तीस मिनट आगे। भारत का मानक समय जो है ग्रीनविच समय से कितना घंटा आगे है? तो साढ़े पाँच घंटा आगे। भारत के भारत के दक्षिण में सबसे दूरस्थ स्थल कौन सा है? तो इंदिरा पॉइंट। भारत के सबसे दक्षिणी बिंदु क्या है? इंदिरा पॉइंट है, जो कि कहाँ है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। लेकिन यही कहे कि भारत के मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु क्या है? तो कन्याकुमारी है, जो कि तमिलनाडु में। आगे देखिए, भारत का क्षेत्रफल पाकिस्तान से लगभग कितना बड़ा है? तो चार गुना है पाकिस्तान से। किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? तो श्रीलंका के साथ जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है। प्रोटीन का पाचन होता है पेप्सिन एंजाइम से। किसके द्वारा होता है? पेप्सिन एंजाइम के द्वारा प्रोटीन का पाचन होता है। अगला क्वेश्चन कहता है, प्याज में खाद्य भाग होता है क्या? तो तना। आगे, मादा मच्छर जो है रक्त चूसती है। जो रक्त जो चूसती है वो कौन सा मच्छर चूसती है? तो मादा जो है वही मच्छर जो है क्या करती है? काटती है और रक्त को चूसती है। तंबाकू का धुआं स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है क्योंकि उनसे होता है क्या? तो निकोटीन। उसमें क्या होता है? निकोटीन होता है जो कि हानिकारक है। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन में आइए। देखिए, कुनैन किस पेड़ की छाल से निकाली जाती है? तो सिनकोना के पेड़ से निकाली जाती है। और कुनैन जो है दवा है मलेरिया के लिए, मलेरिया के लिए। आगे, उभयलिंगी फूल क्या है? तो सरसों। 1925 में किसने जो है ककोरी ट्रेन लूट का षड्यंत्र रचा था? तो राम प्रसाद बिस्मिल और, और अशफाक उल्लाह, उल्लाह खान। ठीक है, बताइए, राम प्रसाद बिस्मिल और राम प्रसाद बिस्मिल, राम प्रसाद बिस्मिल और कौन? तो, तो कौन? तो अशफाक उल्लाह खान। कौन सा? तो 1925 के ककोरी ट्रेन लूट का षड्यंत्र रचा था। किसने? तो राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्लाह खान। आगे देखिए, बनारस नदी की दक्षिणी सहायक नदी जो है बेडच राजस्थान के किस जिले की पहाड़ियों से शुरू होती है? तो उदयपुर। आगे, किस नेता ने हमें सी आर सूत्र दिया? तो सी आर राजगोपालाचारी, राजगोपालाचारी। विक्रम संवत कब आरंभ हुआ था? तो ईसा पूर्व, ईसा पूर्व संतावन में, ईसा पूर्व संतावन में। आगे कहता है अस्कैडियम के कितने समस्थानिक होते हैं? तो तेरह होते हैं। अस्कैडियम के कितने समस्थानिक? तो तेरह होते हैं।
आगे, धर्मराज रथ स्मारक कहाँ स्थित है? तो महाबलीपुरम में। सिक्किम में कौन सा मठ स्थित है? तो समटेक। कौन सा मठ स्थित है? तो समटेक। लेह में कौन सा मठ स्थित है? तो हेमिस। लेह में जो है कौन सा मठ स्थित है? तो हेमिस। भारत के संविधान में पहला संशोधन किस वर्ष किया गया था? तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। बहुविखंडन द्वारा क्या उत्पन्न होता है? तो प्लाज्मोडियम। बहुविखंडन द्वारा क्या उत्पन्न होता है? तो प्लाज्मोडियम। भारत में भारत में चिश्ती संप्रदाय किसने स्थापित किया था? तो मोइनुद्दीन मोइनुद्दीन चिश्ती। मोइनुद्दीन, मोई, मोइनुद्दीन चिश्ती। आगे कहता है, लेडी रतन टाटा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से। आगे कहता है, सन सिटी अवस्थित है दक्षिण अफ्रीका में। सन सिटी अवस्थित है दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में। अगला क्वेश्चन में आइए। वेदांगों के संदर्भ में कौन सा शब्द अनुष्ठान को दर्शाता है? तो कल्प। कल्प ग्रंथ जो होता है क्या होता है? तो ये अनुष्ठान कार्य में कर्मकांड ग्रंथ होता है, ठीक है। आगे सी सिक्स एच चौदह का सूत्र किसको हाइड्रोकार्बन कार्बन दर्शाता है? तो हेक्सेन। किसको जी क्या हो जाएगा बुआ? हेक्सेन। पौधे का नर प्रजनन अंग जो है क्या है? पुंकेसर। पौधे का नर प्रजनन अंग जो है क्या है? तो पुंकेसर है। विश्व का एकमात्र तैरता टाक डाकघर, तैरता टाक डाकघर झील पर स्थित है। किस झील पर स्थित है? तो डल झील कश्मीर, डल झील कश्मीर। आगे कहता है, बताइए गोटाबाया, गोटाबाया राजपक्षे की राष्ट्रीयता क्या है? तो श्रीलंकाई। आगे स्वराज पार्टी किसने बनाई थी? तो 1923 में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने। अगला क्वेश्चन कहता है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को। अगला क्वेश्चन में आइए, खेल नृत्य रूप थोड़ा का संबंध किस राज्य से है? तो हिमाचल प्रदेश। खेल नृत्य रूप थोड़ा का संबंध किससे? हिमाचल प्रदेश से। आगे एल्डिहाइड है, क्या है? तो प्रोपेनॉल है, प्रोपेनल है, प्रोपेनल है। इंटरनेट का अग्रदूत था क्या? तो आर्पनेट, आर्पनेट। उस राज्य का नाम बताएँ जो चंद्रगुप्त प्रथम को लिच्छवियों से दहेज में मिला था। तो पाटलिपुत्र। उस राज्य का नाम बताएँ जो चंद्रगुप्त प्रथम को लिच्छवियों से दहेज के रूप में मिला था, तो पाटलिपुत्र।
किस शासकों ने खजुराहो में अपनी धार्मिक राजधानी जो है स्थापित की थी? तो चंदेल। किस शासकों ने जो है खजुराहो में अपनी धार्मिक राजधानी स्थापित? तो चंदेल। आगे, पद्म विभूषण पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी कौन थे? तो विश्वनाथ आनंद थे। विश्वनाथ आनंद थे। कौन थे? तो विश्वनाथ आनंद थे। अगला क्वेश्चन में देखिए, आइए अगला क्वेश्चन क्या कहता है। स्वतंत्र भारत के पहले श्रम मंत्री कौन थे? तो बाबू जगजीवन राम। बाबू जगजीवन राम। आगे, मलेरिया रोग का वाहक कौन होता है? तो मादा एनोफिलीज मच्छर। मादा एनोफिलीज मच्छर। जठर रस में पाया जाता है तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है। पचे भोजन का अवशोषण छोटी आंत में होता है। सिंधु नदी का उद्गम है क्या? तो कैलाश पर्वत माला से। ठीक है, कैलाश पर्वत माला, पर्वतमाला दिया तो ई मारिएगा, नहीं तो सिंधु, सिंधु जो है आपका तिब्बत मान सरोवर झील, मान सरोवर झील अगर दिया तो ये मारिएगा। देखिए ऐसे कैलाश पर्वत जो है माला यहाँ दिया है, पर्वत से संबंधित। ठीक है, आगे भागीरथी और अलकनंदा का संगम कहाँ होता है? तो देवप्रयाग में। भागीरथी और अलकनंदा जो है कहाँ मिलती है? देवप्रयाग में। भागीरथी और अलकनंदा कहाँ मिलती है? तो देवप्रयाग में। और जब ये मिलती है तभी इसका नाम पड़ जाता है, फिर वहाँ से गंगा नाम, दोनों मिल के एक बन के जो है गंगा कहलाती है। कौन सी नदी ज्वार नदमुख बनाती है? तो एंचुरी बनाती है। कौन? तो नर्मदा बनाती है। कौन बनाती है? नर्मदा। भारत का कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो चेन्नई या मद्रास, चेन्नई या मद्रास। अगला क्वेश्चन में आइए। शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? तो केरल में। शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? तो केरल में। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो कार्बेट नेशनल पार्क। भारत का जो है प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो कार्बेट नेशनल पार्क, इसी को कहते हैं जिम कार्बेट नेशनल पार्क। आगे देखिए, गंगा डेल्टा के मैंग्रोव वनों को क्या कहा जाता है? तो सुंदरबन। गंगा डेल्टा के मैंग्रोव वनों को क्या कहा जाता है? तो सुंदरबन। हरियाणा में सुविख्यात पक्षी विहार कौन सा है? तो सुल्तानपुर, सुल्तानपुर है। अगला क्वेश्चन में आइए, चलिए सुनिएगा। कहता है कि प्रसिद्ध गिर वन कहाँ स्थित है? तो गुजरात में।
गिर वन कहाँ है? तो गुजरात में। गा से जो है गुजरात, गा से गिर वन। आगे मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय जो है पार्क जो है किस लिए महत्वपूर्ण है? तो तेंदुआ और चीतल, चीता होना चाहिए तो चीतल कर दिया। मध्य प्रदेश का जो है शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तेंदुआ और चीता के लिए। विश्व का एकमात्र प्लावी राष्ट्रीय पार्क स्थित है कहाँ? तो मणिपुर में, मणिपुर में। आगे भारत में प्रथम जैव मंडल रिजर्व की स्थापना कहाँ हुई थी? तो नीलगिरी में। कहाँ हुआ था? तो नीलगिरी में। चंदन के पेड़ों के लिए किस प्रकार का जंगल उपयुक्त है? तो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन जो है चंदन के पेड़ों के लिए उपयुक्त है। आगे क्रिकेट बैट के लिए बिलो कहाँ से प्राप्त होता है? तो शंकु वृक्षी वन से। बल्ला जो बनता है क्रिकेट और बैट का, तो वो कहाँ से प्राप्त होता है? तो शंकु वृक्षी वन से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन में आइए। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? तो वन संरक्षण से। चिपको आंदोलन जो है किससे संबंधित है? तो वन संरक्षण से। झूम कृषि अभी भी कहाँ कहाँ प्रचलित है? तो मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर में। आगे देखिए, भारत किसका सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो कपास का, चाय का, तांबा का, अबरख का। ठीक है, भारत जो है किसका सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो कपास, चाय, तांबा और अबरख का। सर्वदाता रक्त समूह क्या है? तो ओ है। शैवालों की कोशिका भित्ति बनी होती है सेल्यूलोज की, सेल्यूलोज की। जीवाणु की खोज किसने किया? तो लुवेन हॉक ने। त्वचा की ऊपरी सतह कहलाती है क्या? तो एपी, एपिडर्मिस, एपिडर्मिस, एपिडर्मिस। अगला, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था क्या है? तो प्लाज्मा है। पदार्थ की जो है चतुर्थ अवस्था क्या है? तो प्लाज्मा है। अगला क्वेश्चन है, पौधे में जाइलम की उपस्थिति से क्या होता है? जल का वहन होता है। जाइलम जल का वहन और फ्लोएम जो है भोजन का। आगे क्लोरोफिल में क्या होता है? तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है। मूत्र का रंग पीला होता है किसके द्वारा? तो यूरोक्रोम के कारण, यूरोक्रोम के कारण। मनुष्य के शरीर में जल होता है पैंसठ से अस्सी प्रतिशत दिया है। ठीक है, आगे देखिए, आगे सम्राट अकबर के दरबार में टोडरमल क्या था? क्या था? तो वित्त मंत्री था। टोडरमल क्या था? तो वित्त मंत्री था। आगे देखिए, बैंकिंग के संदर्भ में एडीएफ का, पूर्ण रूप क्या है? तो automated data flow, automated data flow जो है इसका फुल फॉर्म होगा। भारत के पहले चंद्र जांच को कहा गया था चंद्रयान वन। आगे देखिए, टिड्डा के कान उसके कहाँ पर स्थित होता है? तो पैरों में। टिड्डा का जो कान होता है पैरों में स्थित होता है। अगला क्वेश्चन में आइए, भारत के किस राज्य पर अहोम वंश का शासन था? तो असम में। आ से अहोम, आ से असम, तो अहोम वंश का शासन कहाँ? असम में। आगे, चेपू किस देश का एक अनूठा सांस्कृतिक प्रतीक था? तो नेपाल का। आगे कहता है ब्लीडर शब्द, ब्लीडर शब्द किस खेल से जुड़ा है? तो बॉक्सिंग से संबंधित है। आगे कहता है अलीगढ़ आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? सैयद अहमद खान के द्वारा। चुंबकीय क्षेत्र की माप की इकाई क्या है? तो टेस्ला है। चुंबकीय क्षेत्र की माप का इकाई क्या है? तो टेस्ला है। पाकिस्तान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कौन सी है जो मानसरोवर झील से निकलती है? तो सिंधु। क्या है? सिंधु जो है ज्यादा बहती है कहाँ? पाकिस्तान में ही जाकर। आगे, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी क्या है? तो कोटोपैक्सी, कोटोपैक्सी इक्वो इक्वाडोर भी इसको कहते हैं, जिसकी जो है ऊंचाई पाँच हजार आठ सौ संतानवे मीटर है, पाँच हजार आठ सौ संतानवे मीटर है। अगला क्वेश्चन, भारत में बांस के वन सर्वाधिक पाए जाते हैं कहाँ? असम में। भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो देहरादून में। आगे देखिए, मलखंब को किसने अपना प्रादेशिक खेल घोषित किया है? तो मध्य प्रदेश ने। मलखंब को किसने अपना प्रादेशिक खेल घोषित किया? तो मध्य प्रदेश। आगे आगे कहता है महाबलीपुरम के मंदिर किन राजाओं ने बनवाए थे? तो पल्लवों ने। किसने बनवाया था? पल्लवों ने। एकासम शैली, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो सातवां स्थान है। आगे, बाजार पर नियंत्रण कायम करने वाला सुल्तान कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी जो है बाजार पर नियंत्रण कायम करने वाला शासक था। आगरा शहर का निर्माणकर्ता कौन था? तो सिकंदर लोदी। आगरा शहर का निर्माणकर्ता किसे माना जाता है? तो सिकंदर लोदी को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, बक्सर की लड़ाई में अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो हेक्टर मुनरो सत्रह सौ चौसठ में बक्सर की लड़ाई में जो है अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो हेक्टर मुनरो। मानव शरीर के किस अंग को शरीर का रासायनिक कारखाना कहा जाता है? तो यकृत को। मानव शरीर के किस अंग को रासायनिक कारखाना कहा जाता है? तो यकृत को। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन में आइए।
आगे, हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन दोनों किसके निर्माण के लिए आवश्यक है? तो आयरन के लिए। हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन किसका निर्माण? आयरन का। बक्सर का युद्ध सत्रह में किस वर्ष में वर्मा स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य बन गया था? तो 1948 में। घातक जहर कौन चीज? तो साइनाइड। साइनाइड का रासायनिक नाम क्या है? तो प्रोसिक, प्रोसिक एसिड। क्या नाम है? तो प्रोसिक एसिड। आगे देखिए, ब्लड मून शब्द, ब्लड मून शब्द का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो चंद्र ग्रहण के लिए। आगे कहता है चीन का राष्ट्रीय पक्षी जो है कौन सा है? तो लाल मुकुट वाली क्रेन, लाल मुकुट वाली क्रेन जो है चीन का राष्ट्रीय पक्षी है, चीन का राष्ट्रीय पक्षी है। आगे देखिए कहता है इंडियन सुपर लीग की शुरुआत जो है किस वर्ष की गई थी? तो 2013। इंडियन सुपर लीग की शुरुआत किस वर्ष की गई? तो 2013 में। Freedom from fear and other writing पुस्तक के लेखक जो है कौन है? तो आंग सान सूकी, आंग सान सूकी। आगे कहता है पॉपुलर चैम्बर किसे कहा जाता है? तो लोकसभा को। पॉपुलर चैम्बर किसे? तो लोकसभा को। डॉल्फिन किक, डॉल्फिन किक शब्द किस खेल से संबंधित है? तो तैराकी से। कची से? तैराकी से। किस भारतीय राज्य ने नईसी नन नईसी जनजाति का संबंध है? तो अरुणाचल प्रदेश। नईसी जनजाति का संबंध किस राज्य से है? तो अरुणाचल प्रदेश। भारत के किस राज्य में सबसे लंबी मुख्य भूमि तटरेखा है? गुजरात के। सबसे लंबी तटरेखा वाला जो राज्य है भारत का वो कौन है? गुजरात है। अगला क्वेश्चन देखिए, आगे कहता है मानव का समान रक्तदाब जो है अस्सी बटे एक सौ बीस जो है एक सौ अस्सी बटे बीस एम एम होता है। आगे डीएनए के क्रियात्मक खंड को कहते हैं क्या? तो जीन कहते हैं। डीएनए को जब तोड़ते हैं छोटा खंड होता है जो क्रियात्मक, वो क्या होता है? जीन होता है। पुरुष व स्त्री जीन संगठक, तो पुरुष का जो जीन संगठक होता है एक्स वाई और स्त्री का जो जीन संगठक होता है कितना? तो एक्स एक्स। आगे बच्चे का लिंग निर्धारण होता है पिता के गुणसूत्र से, एक्स वाई के द्वारा जो है बच्चे का लिंग निर्धारण होता है। मानव रुधिर में मौजूद शर्करा की अधिकतम मात्रा होती है ग्लूकोज।
लूसी बोली किस राज्य में बोली जाती है? तो मिजोरम में। लूसी बोली किस राज्य में बोली जाती है? तो मिजोरम में। पृथ्वी के बाहरी परत में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है तो ऑक्सीजन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? तो ऑक्सीजन पाया जाता है। भारत का सुदूर पूर्वी बिंदु कौन सा है? तो किबिथु। सबसे पूर्वी बिंदु किबिथु, पश्चिमी बिंदु गौरमोथा, उत्तरी बिंदु जो है इंदिरा कॉल और सबसे दक्षिणी बिंदु है इंदिरा पॉइंट। और मुख्य भूभाग का सबसे दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी जो कि तमिलनाडु में है। ठीक है, आगे सबसे बड़ा तारामंडल किसे माना जाता है? तो हाइड्रा को, हाइड्रा को। आगे देखिए तो ओरियन तारामंडल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो हंटर के नाम से। गुप्त काल में औषधि के लिए प्रसिद्ध थे धनवंतरी, धनवंतरी। दाएँ से बाएँ लिखी जाने वाली लिपि को कहते हैं क्या? ख, खरोष्ठी लिपि। आगे गुप्तकालीन उत्तर भारत कालीन बंदर बंदरगाह जो है क्या है? ताम्र ताम्र लिपति। गुप्तकालीन उत्तर भारत भारत कालीन जो है बंदरगाह, बंदरगाह कौन है? तो ताम्रलिप्ति। मुगल चित्रकला किसके नेतृत्व में अपनी शीर्ष बिंदु पर थी? तो जहांगीर के, जहांगीर के नेतृत्व में जो है अपने शीर्ष बिंदु पर थी। आगे आगे देखिए कहता है मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू किया गया था? तो सैनिकों की सुगमता से भर्ती हेतु। मनसबदारी मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू किया गया था मध्यकाल में भारत में? तो सैनिक को सुगमता से भर्ती हेतु। आगे अष्टप्रधान का गठन किसने किया था? तो शिवाजी ने। अष्टप्रधान का गठन किसने किया था? तो शिवाजी ने। आगे कहता है दिल्ली सल्तनत का वह सुल्तान जिसने सर्वाधिक नहरों की स्थापना की थी, तो फिरोज शाह तुगलक ने बहुत ज़्यादा नहर बनाया था। बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली नदी का उपयोग कौन करता था? तो पुर्तगाली, पुर्तगाली। ठगों का उन्मूलन किसने किया था? तो कैप्टन स्लीमन ने। आगे अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किसने अपनाई थी? तो लॉर्ड लिटन ने। अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किसने अपनाई थी? तो लॉर्ड लिटन ने। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला कहता है अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो श्री एनी बेसेंट। आगे कहता है व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन का प्रथम सत्याग्रही थे विनोबा भावे, विनोबा भावे थे, विनोबा भावे थे। अगला क्वेश्चन में हम लोग चलेंगे, आगे देखिए।
लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक कौन थे? तो श्याम जी कृष्ण वर्मा। भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो महादेव लाल सराफ ने। उन्नीस सौ उनचालीस में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो राहुल सांकृत्यायन ने। सांकृत्य, राहुल सांकृत्यायन ने। आगे, वह प्रथा जिसमें किसान स्वयं भूमि का मालिक होता है तथा भू राजस्व का भुगतान करता था, क्या कहलाता था? रैयतवाड़ी प्रथा। वह प्रथा जिसमें किसान स्वयं भूमि का मालिक होता था तथा भू राजस्व का भुगतान करता था तो रैयतवाड़ी प्रथा कहलाता था। प्रत्यक्ष वित्त का स्रोत नहीं है तो नाबार्ड। नाबार्ड जो है डायरेक्ट सुविधा जो है हम लोग को पैसा या वित्त सुविधा नहीं देता, ये क्या करता है? बैंक को देता है, ठीक है। जैसे कि जो है आपका ग्रामीण विकास बैंक या तो फिर आपका जो भी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, इस सबको देता है ये बैंक, और उससे जो है आम लोगों को फिर मिलता है, ठीक है। आगे देखिए कहता है ईपीसीजी का पूर्ण रूप है तो क्या है? तो export promotion capital goods, export promotion capital goods जो है ईपीसी का फुल फॉर्म है। आगे देखिए, भारत में न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण कौन करता है? तो कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। हिंदू वृद्धि दर संबंधित है किससे? तो जीडीपी से। आगे, हड्डियों की पढ़ाई विज्ञान की आ, किस शाखा के अंदर आती है? तो कहलाएगा उसको क्या कहेंगे? तो ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियोलॉजी, हड्डियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑस्टियोलॉजी। किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है? तो विषाणु में, यानी कि वायरस में, इसके कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है। अगला क्वेश्चन में आइए, अगला देखिए, शरीर के किस भाग में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है? तो अस्थि मज्जा में। लिम्फोसाइट का निर्माण किसमें होता है? अस्थि मज्जा में। किस हार्मोन में आयोडीन मिली होती है? थायरॉक्सिन में। किस हार्मोन में? तो थायरॉक्सिन में आयोडीन मिली होती है। एड्स किसके कारण होता है? तो विषाणु के कारण। आगे, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने में कितना लग जाता है समय? तो आठ मिनट। अदिश राशि क्या है? तो दाब है। वायु में ध्वनि तरंग होती है अनुदैर्ध्य। वायु में ध्वनि तरंग होती है अनुदैर्ध्य। हर्ट्ज में क्या मापा जाता है? तो आवृत्ति। शरीर का तापमान नियंत्रित करता है कौन? तो हाइपोथैलेमस। शरीर के तापमान कौन जो है, कौन नियंत्रित करता है? तो हाइपोथैलेमस। विद्युत धारा मापी जाती है एमीटर से। विद्युत धारा मापी जाती है किससे? तो एमीटर से। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक केसर उत्पादन करने वाला देश क्या है? तो ईरान है। सबसे अधिक यूरेनियम उत्पादन करने वाला देश कौन है? तो कजाकिस्तान है। भारतीय महिला जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी तो 1925 ईस्वी में सरोजनी नायडू बनी थी। आगे, गौतम बुद्ध के द्वारा प्रथम उपदेश कहाँ दिया गया था? तो सारनाथ में दिया गया था। प्रथम जैन संगति के अध्यक्ष कौन थे? तो स्थूल भद्र थे। 1922 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस गया अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो सी आर दास ने किया था। 1922 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गया जो अधिवेशन हुआ था उसका अध्यक्षता को किसने किया था? तो सी आर दास ने। 1916 के कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन, देखिए क्या कहता है, 1916 1916 के कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में गांधी जी से मिलकर बिहार आने का आग्रह किया था कौन? तो राजकुमार शुक्ल। बिहार को जो है किसने बिहार में जो है महात्मा गांधी को किसने बुलाया था? लखनऊ अधिवेशन में गए थे तो वहाँ से बुलाने जो आग्रह जो किए थे, जो बिहार बुलाए थे गांधी जी को, वो राजकुमार शुक्ल। शासक जिसने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र में स्थानांतरित किया था तो उदयन जो है स्थानांतरित किया था। बिहार के किसानों ने चौकीदारी करने से मना, चौकीदारी कर जो है, चौकीदारी कर जो है से मना कर दिया तो सबीना अवज्ञा के दौरान जो है चौकीदारी कर का विरोध हुआ था बिहार से। विश्व का सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला जो है, लंबा, ऊंचा नहीं, लंबा लंबा, ऊंचा कहेगा तो माउंट एवरेस्ट, लंबा कह रहा है तो रॉकी। आगे, क्राल एक प्रकार की निर्मित संरचना है तो दक्षिण अफ्रीका की, दक्षिण अफ्रीका की। विश्व का सबसे शुष्क रेगिस्तान क्या है? तो अटाकामा, आटाकामा, आटाकामा विश्व का सबसे शुष्क रेगिस्तान। आगे कहता है तो मापल्ले खादान यूरेनियम का भंडार माना जाता है जो कहाँ है? तो आंध्र प्रदेश में। कहाँ है? तो आंध्र प्रदेश में है। आगे कहता है कि जवाहर सुरंग को निर्माण किस दर्रे के अंतर्गत किया गया है? तो बनिहाल दर्रे के अंतर्गत, बनिहाल दर्रे के अंतर्गत जवाहर सुरंग का निर्माण किया गया है। इस प्रकार से हमारा जो क्विज प्रतियोगिता लगभग हजार से लगभग 1025 या 30 क्वेश्चन के आसपास था, जो कि हम लोगों ने टोटल चार वीडियो लेक्चर में कंप्लीट किया। तो आप लोग जो है नहीं देखे हैं तो आप लोग जल्दी से जाकर सभी वीडियो को तेज़ी से जो है आप जल्दी जल्दी देखिए। देखने से जो है क्या होगा, जल्दी याद होगा, क्योंकि हम देखते हैं तो पहला स्क्रीन पर देखते हैं फिर सुनते हैं तो जल्दी याद होता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you, bye, tata, see you again.